केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपका बहुत स्वागत है। और आ, सबसे पहली टिप्पणी आपसे मैं चाहूंगी, देखिए सरकार पूरा श्रेय ले रही है, इसको बता रही है कि देश की तरक्की की राह और ज्यादा मजबूत होगी, तेज गति से आगे चलेगी। तो राहुल गांधी का यह कहना है कि कुर्सी बचाओ बजट है ये, क्या कहेंगे इस पे आप?
नहीं नहीं, देखिए आज चित्रा जी, आज का जमाना है तर्क तथ्य तुलना का। किसी ने क्या कहा उसका कोई अर्थ नहीं और ना ही उसकी कोई उत्तर देने की आवश्यकता है। यदि आप आंकड़े देखें, जो बजट में व्याख्या है वो देखें, तो मुझे लगता है कि हर कोई जो सूझबूझ रखता है या ईमानदारी से इस बजट का अध्ययन करेगा वो इस बात की तस्दीक करेगा कि बड़ा ही फ्यूचरिस्टिक बजट और जो विकसित भारत को सन दो हज़ार सैंतालीस के लिए जो हमने हिंदुस्तान की जो तस्वीर, जिसका तस्वुर, जिसका, जिसकी कल्पना की है, उसको लेकर के। अब मैं तथ्य की बात करता हूं। इस बजट में स्टार्टअप को लेकर के जो बूस्ट दिया गया है वो आज तक किसी सरकार ने नहीं हुआ। और आपको हम ये कैसे भूल सकते हैं कि सन 2014 में यूपीए की सरकार जब गई है तो देश में मात्र और मात्र, और ये आंकड़े बोलते हैं, साढ़े तीन सौ स्टार्टअप्स की संख्या थी, आज बढ़कर के डेढ़ लाख से ऊपर हो गई। नई स्टार्टअप पॉलिसी लाई गई और आज के बजट में कुछ लिए गए और बहुत ही इनोवेटिव भी। उदाहरण के तौर पर एंजल टैक्स को माफ करना। अब ये जो लोग कह रहे हैं कि कुर्सी बचाओ बजट है, उन्होंने अपनी कुर्सी बचाने के लिए एंजल टैक्स लगाया था सन 2013-14 में, जिसकी कोई जवाजियत नहीं थी, कोई आधार नहीं था, कोई जस्टिफिकेशन नहीं थी। उस समय भी अर्थशास्त्र के जगत में इसको लेकर के बहुत बहस हुई थी कि कोई अनलिस्टेड कंपनी अपना, अपना, अपनी कैपिटल बढ़ा ले, शेयर इशू करके इन्वेस्टर्स को at a rate higher than the fair market value, और उस पर टैक्स लगा दिया जाए। उसको जब समाप्त किया है तो एकदम आप देखिएगा रातों रात स्टार्टअप्स में एक बूस्ट आएगा, इन्वेस्टमेंट में इजाफा होगा। दूसरा, ये जो स्किल ट्रेनिंग इंटर्नशिप का कॉन्सेप्ट आया है, बहुत ही इनोवेटिव है।
जी हम्म
ये, ये जो हमारे वैश्विक पैरामीटर्स हैं, क्योंकि इससे आगे अगर हिंदुस्तान को बढ़ना है तो हमारे our strategies have to be global, our parameters have to be global and our benchmarks have to be global.
हम्म
उसमें इंटर्नशिप का प्रावधान है। 500 कंपनियां इंटर्नशिप देंगी बच्चों को लगभग 1 करोड़, और स्टाइपेंड भी देंगी 5,000 रुपए का।
जी हम्म
और ये स्टाइपेंड का पैसा कहीं स्टेट एक्सचेकर या सरकारी खजाने से नहीं आएगा, ये उसी कंपनी की कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से ही रेज किया जाएगा, सीएसआर फंड से। साथ ही साथ लगभग 1000 इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स को अपग्रेड किया जाएगा कि उस तरह का वो प्रशिक्षण दे सके कि वो वैश्विक मापदंड पर हमारे युवा उस पर उतर सके।
ठीक है
क्योंकि आने ये, ये तो जाहिर है, जैसे बात की जा रही थी रोजगार की, तो
जितेंद्र जी, जो बातें आप बोल रहे हैं इसी को आगे बढ़ाते हुए, चाहे वो राहुल गांधी हो, मल्लिकार्जुन खड़गे हो, कांग्रेस पार्टी के और तमाम नेता हो, उनकी ओर से कहा जा रहा है, खासतौर से जिसका आपने जिक्र किया कि ये कॉपी पेस्ट बजट है और नकलची सरकार है ये। इस मुद्दे पर मल्लिकार्जुन खड़गे ने घेरा है आप लोगों को।
हम्म, ठीक कहा उन्होंने, कट है ना ये ये कट किया, जो उन्होंने पेस्ट किया था उसे कट किया है। ये पेस्ट कट सरकार है, इसने एंजल टैक्स को कट किया, जो उनका किया हुआ पाप था, जिसके कारण हमारे युवाओं को दस बरस तक ये तकलीफ झेलनी पड़ी। नई स्टार्टअप पॉलिसी के आने के बावजूद आप क्या जानते हैं कि इस समय भारतवर्ष दुनिया के इकोसिस्टम में तीसरे दर्जे पर खड़ा है। हमारा ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स इक्यासी दर्जे से चालीस दर्जे पर आ गया पिछले सात आठ वर्ष। आज मैं क्या कहता हूं, आप क्या कहते हैं, कोई और कहता है, इसका कोई अर्थ नहीं है। आज मापदंड ग्लोबल है, उस पर ये दुनिया मान रही है इस बात को।
हम्म।
लेकिन उसमें जो बाधाएं थी, उन बाधाओं में ये ये था एंजल टैक्स जो इनका पेस्ट किया हुआ था, आज कट हो गया।
ठीक है।
इसी प्रकार ये जो नए इनोवेटिव कॉन्सेप्ट्स लाए जाएंगे, क्योंकि हमारा हाँ
इसी से इतर जाते हुए बजट को लेकर तो हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन बातचीत के दौरान ही जो बड़ी खबर इस वक्त नीट मामले को लेकर आ रही है, सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया है नीट यूजी की दोबारा परीक्षा नहीं होगी, परीक्षा में खामी के पर्याप्त सबूत नहीं है और सिर्फ कुछ छात्रों को लेकर ही लीक के सबूत मिले हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की ओर से यह जो बड़ा फैसला आया है, इस पर क्या है आपकी टिप्पणी? परीक्षा की पवित्रता खंडित नहीं हुई है, कोर्ट ने कहा है।
मैं तो समझता हूं कि सर नहीं, मुझे लगता है कि इसमें कोई ये सर्वोच्च न्यायालय ने वही कहा है जो शिक्षा मंत्री कल सदन में भी कह रहे थे और उनकी बात सुनने से विपक्ष इनकार कर रहा था। जैसे मैंने कहा, आज का जमाना है तर्क तथ्य तुलना का, कोई क्या कह दे उसका कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि जितना हम समझते हैं उससे कहीं अधिक हमारा श्रोता समझदार है और विवेक रखता है।
लीक से 155 छात्रों को लाभ के संकेत भी मिले हैं, तो कम से कम एक ऐसी व्यवस्था बनानी होगी ताकि आगामी दिनों में आगे आने वाले किसी भी एग्जाम में कम से कम इस तरह की परिस्थिति पैदा नहीं हो, छात्रों के मन में संदेह ना हो। जितेंद्र सिंह जी,
वो यही वो सरकार है जिसकी वो मंशा भी है। ये जो अनफेयर मींस इन एग्जामिनेशन का बिल है वो यही सरकार लाई, पिछले सत्र में हम लाए, बल्कि नए संसद भवन आने से आने के उपरांत जो पहला सेशन हुआ, पिछली सरकार ने तो आज तक नहीं लाया था। तो क्या ये कहा जा सकता है कि वो जो माफिया है जो इसके लिए जिम्मेवार है उसके साथ ही हैंड इन ग्लव थे? अगर इन्हीं की भाषा में उत्तर देना हो तो ये भी तो बात कही जा सकती है। बल्कि इस सरकार ने अपनी नीयत और नीति में कोई अंतर नहीं रखा और अपनी ईमानदारी का भी प्रदर्शन किया।
ठीक है, चलिए, बहुत धन्यवाद जितेंद्र सिंह जी, केंद्रीय मंत्री, आज तक से जुड़ने के लिए।